हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपकी दोस्त पायल आपका इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Bank of Baroda के बारे में, Tata Chemicals शेयर के बारे में एंड BHEL शेयर के बारे में। और वीडियो के एंड में हम एनालिस्ट द्वारा रिकमेंड किया गया स्टॉक डिस्कस करते हैं, जिसके टारगेट प्राइस और स्टॉप लॉस के बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए। पर उससे पहले ऐसे अमेजिंग वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। Bank of Baroda के शेयर में आज के ट्रेडिंग सेशन के दौरान गेन हमें देखने को मिला है। स्टॉक अपने रिकॉर्ड हाई लेवल पर पहुंच गया है। दोस्तों, Bank of Baroda का मार्केट कैप 1.46 लाख करोड़ रुपीस हो गया है। इसी बीच सेंसेक्स ने पहली बार 74,000 रुपीस के निशान को बढ़ाया और 74,151 के रिकॉर्ड हाई लेवल पर पहुंच गया। निफ्टी ने आज ट्रेडिंग के एंड में 22,490 के रिकॉर्ड हाई लेवल को हिट किया। एक्सिस सिक्योरिटीज ने पब्लिक सेक्टर लेंडर के लिए टारगेट प्राइस 300 रुपीज बताया है। एक्सिस सिक्योरिटीज ने कहा है कि बैंकिंग स्टॉक करंटली एक टाइम से एक बार सितंबर 25 एडजस्टेड बुक वैल्यू एबीवी पर ट्रेड करता है, जिससे लगातार growth and asset quality improvement के रूप में देखते हुए वैल्यूएशन किया जाता है। इसने स्टॉक पर अपनी BUY Rating बनाए रखी है और टारगेट प्राइस 300 रुपीज बताया है। ब्रोकरेज फर्म सिटी ने 290 रुपीज के टारगेट प्राइस के साथ Bank of Baroda के शेयर को BUY Rating दी है। सो दोस्तों, क्योंकि स्टॉक में आज हमें गेन देखने को मिला है तो ये एक पॉजिटिव न्यूज है Bank of Baroda शेयर के बारे में। बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज की, पर उससे पहले अगर आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक खुद से फाइंड आउट करना सीखना है तो हमारा Fundamental Analysis कोर्स जरूर ज्वाइन करो। उसमें हमने मल्टीबैगर स्टॉक फाइंड आउट करने के कुछ सीक्रेट स्क्रीनर शेयर किए हैं, जिससे आपको fundamentally strong stock find out करने में हेल्प मिलेगी और आप मल्टीबैगर रिटर्न पा सकोगे। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप हमारा Fundamental Analysis कोर्स सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज में ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट न्यूज के बारे में। Tata Chemicals लिमिटेड के शेयर्स में आज के ट्रेडिंग सेशन के दौरान गेन हमें देखने को मिला है। स्टॉक में लगभग 13% की वृद्धि हुई है, जो 52 वीक के हायर लेवल पर पहुंच गया है। स्क्रिप में आज भारी ट्रेडिंग वॉल्यूम देखा गया था, क्योंकि लगभग 17.73 लाख शेयर्स को बीएसई पर हाथ बदलते देखा गया था। ये काउंटर का नंबर 1.38 लाख करोड़ की दो वीक की एवरेज वॉल्यूम से अधिक था। काउंटर पर टर्नओवर 201.11 करोड़ रुपीस में आया, जिसमें 30,210 करोड़ रुपीस का एक मार्केट कैपिटलाइजेशन था। शेयर्स की प्राइस में आज ऊपर की ओर कदम काफी हद तक टाटा ग्रुप फर्म की एक और संभावित एक्सपेक्टेशन के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। टाटा सन्स को लिस्टेड होने के बारे में मार्केट में कुछ उम्मीद है। अगर ऐसा होता है तो ये लिस्टेड टाटा ग्रुप संस्थाओं के लिए एक पॉजिटिव विकास होगा, जिसमें Tata Chemicals भी शामिल है। लेकिन कंपनी की छूट के रूप में भी किसी भी उत्साह की आवश्यकता नहीं है। ग्रुप की अदर फर्म स्टॉक को रखने में भी काफी छूट है। मार्केट में Tata Chemicals के शेयर्स रखने वाले इन्वेस्टर अपने पोजीशन के साथ जारी रह सकते हैं। टाटा सन्स की इवेंचुअल लिस्टिंग की उम्मीद कर रहे हैं, ऐसा इक्विनोमिक्स रिसर्च के संस्थापक और एमडी जी चोकलिंगम ने कहा है। In a separate development Fitch Ratings ने Tata Chemicals के long term foreign currency issuer default rating positive से स्टेबल के लिए अपना दृष्टिकोण साझा किया है। टाटा ग्रुप उन कंपनी का consolidated net profit last year से 60 परसेंट गिरकर दिसंबर को इन थ्री मंथ में 158 करोड़ रुपीस हो गया। सो दोस्तों, क्योंकि टाटा ग्रुप फर्म के एक अनदर पॉसिबल लिस्टिंग एक्सपेक्टेशन से Tata Chemicals के शेयर्स में आज हमें गेन देखने को मिला है, तो ये एक पॉजिटिव न्यूज है Tata Chemicals शेयर के बारे में। बात करते हैं थर्ड न्यूज की। दोस्तों, BHEL शेयर में आज हमें एक रेड क्लोजिंग देखने को मिली है। स्टॉक लगभग सिक्स परसेंट गिर गया है। BHEL शेयर का गिरावट का कारण है दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग। पिछले सिक्स सेशन में BHEL शेयर में हमें गेन देखने को मिला है। इसी बीच इलेरा ने कहा है कि एम्पिरिकल एविडेंस बताते हैं कि एक आम चुनाव ईयर में BSE PSU index average 40 percent rally करता है, जिसमें फरवरी से नीचे की ओर रिटर्न की प्रवृत्ति होती है। Post bottoming and result announcement तक इंडेक्स ने 22 परसेंट की वापसी की है। फर्दर अपसाइड पोस्ट इलेक्शन के माध्यम से वैल्यू अनलॉकिंग के माध्यम से आ सकते हैं। सो दोस्तों, प्रॉफिट बुकिंग की वजह से BHEL के शेयर में आज हमें डाउनफॉल देखने को मिला है, तो ये एक निगेटिव न्यूज है BHEL शेयर के बारे में। ये थी आज की Stock News अपडेट। अब बात करते हैं आज के हमारे एनालिस्ट द्वारा रिकमेंड किए गए स्टॉक के बारे में। गणेश डोंगरे ने BHEL का स्टॉक रिकमेंड किया है, बाय एट अराउंड 258 पर बताया है, target price 278 with stop loss 250। So दोस्तों, आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप नए हो तो ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी करें। मिलते हैं और एक नए क्यूरियस एपिसोड के साथ। Until then stay tuned, stay curious.